दोस्तो रबसकार स्वागत है आप सभी का PSD में दोस्तो मैं आप सभी को इस वीडियो के जरी सूचना देना चाहूँगा दोस्तो H.A.S. 2018 में जो आपने एक्जाम दिया था प्री मेंस जिनोंने क्वालिफाई किया था उनको इंटर्व्यू के लिए बुलाए गया था 2019 में मार्च में अभी इंटर्व्यू था तो उनका फाइनली रिजर्ट आ गया है तो दोस्तों इस वीडियो के जरी में आपको यह जान करेंगा साथी साथ आपको बताना चाहूँगा जो लोग H.A.S की प्रिप्रेशन कर रहे हैं तो मेंस के जो जिन लोगों ने मेंस अटेंट किया था उन सभी के मार्क्स दे गए है दोस्तों उनको जरूर आनालिसिस करिएगा कि किस सब्जेक्ट में कितने नंबर किस ने प्राप्त किये थे और जो टॉपर है और जिन लोगों का स्लेक्शन हुआ है उनने कितने कितने नंबर अर्जित किये थे और जिन लोगों का भी नहीं भी हुआ है उन लोगों ने किस सब्जेक्ट में कितने नंबर अर्जित किये थे फिर उस हिसाब से सलेबस भी देखेगा क्योंकि उससे क्या होता है कि कुछ ऐसे subject होते हैं जिसमें कि कितना भी मेहनत कर लो उससे ज्यादा number नहीं आते हैं वो overall average देखके आपको पता चल जाए कि कितने candidate के कौन से subject में क्योंकि जितने भी आठ एक paper होते हैं उनमें से किसमें कितने maximum लाए जा सकते हैं तो वो चीज़े आप देख सकते हैं क्योंकि कई सारे subject में ऐसा रहता है कि candidates के बीच बहुत बड़ा gap होता है कि किसी के 20 नमबर, 40 नमबर जादा होते हैं तो वहाँ पर opportunity होती हैं जहां पर same same number होते हैं मतलब बराबर बराबर होते, equal equal में होते हैं एक दो नमबर उपर नीचे तो वहाँ पे मतलब एक चीज़ समझ दीजेगा यहां पे मतलब जितना आना है उतना ही आना है मतलब वहाँ पे उतनी ज्यादा opportunity नहीं है तो मतलब इस तरह की analysis जरूर कीजिगा जरूत पड़े तो मैं PhD के इस YouTube चैनल पर upload कर दूँगा लेकिन दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा यहीं आप जूड़ रहे हैं PhD से पहली बात तो चैनल को कर जिएगा सब्सक्राइब क्यूंकि आपको हिमाचल से जूड़ी सब यह अपडेट्स यहां पर मिलते जाती ह है तो दोस्तों इस साल के रिजल्ट की खास बात है कि टॉप फोर में महिलाएं ही काफिज रही है अपराजिता चप्डेल स्वाटी डोगरा प्रिया नागटा स्वाथी गुप्ता इन चार महिलाओं ने हैस्ट दोजार अठा सत्रा में टॉप किया है तो बाकि आप देख स की जाधत जुड़े रहिए PSD के साथ झाल